हाय। चलो ये ऑफिशियल न्यूज़ आपको कोई देगा नहीं, लेकिन क्योंकि मिली है अपडेट तो सोचा आपके साथ शेयर करूँ। अब ये कितना सही होता है ये तो हमें वक्त बताएगा, लेकिन अब क्योंकि भाई कुछ लोगों से बात की है मैंने तो उसको लेके बता रहा हूँ मैं। आपको ये भी पता होगा जब से AJAY DEVGN, ओम राउत, ऋतिक, अब ऋतिक का वो कंफर्मेशन वैसे आना बाकी है, लेकिन ओम राउत जो AJAY DEVGN से उन्होंने वो जो टॉक करने की कोशिश की है वो पॉजिटिव हुआ है। ओके, मतलब वो जो Film है वो आने वाली है, बाजी प्रभु देशपांडे जी पे जो है अनसंग वॉरियर, वो कंफर्म मान के चलो, confirm in the sense Ajay and Om Raut तो कंफर्म है, ऋतिक का भी भाई कंफर्म हो जाएगा, he will play as a villain, ऐसा ओम राउत का कहना है। अगर मतलब वो तो चाहते हैं कि उनको, अ, ऋतिक को ही लेना चाहते हो, और मुझे लगता है ऋतिक विल से यस, क्योंकि ये Film कोई छोड़ेगा नहीं। यस, अब यहाँ पे इशू ये है कि एंटागोनिस्ट बनना पड़ेगा, विलन बनना पड़ेगा, तो क्या वो एक्सेप्ट करेंगे? देखो धूम में तो उन्होंने एक्सेप्ट किया था as a villain, Vikram Vedha जो Film आई थी उसमें भी, तो ऋतिक को ईगो प्रॉब्लम तो मुझे कभी लगता नहीं कि है, वो कोई भी रोल तो करेंगे, ऐसा तो नहीं होगा कि हाँ। बट अब ये भी तो है कि स्क्रीन टाइम वगैरह कितना है, तो मैं आपको ये बता देता हूँ विलन को भी ठीक ठाक अच्छा खासा स्क्रीन टाइम है, तो मतलब उनको ये नहीं होने वाला है कि इस Film में उनको कम स्क्रीन मिलने वाला है, स्क्रीन टाइम तगड़ा मिलेगा। इवन इन वॉर, वैसे देखा जाए तो कुछ मामलों में वॉर, आ, वॉर में वो विलन तो नहीं थे, बट उनका जो एक ग्रे शेड शुरुआत में अगर आप देखोगे, वॉर जो Film थी सबसे पहले जब वो मिशन पे रहते हैं, हमें ऐसा लगता है यार ये एजेंट्स को क्यों मार रहा है, तो वो एजेंट्स को नहीं मारते हैं, वो बिकाऊ जो लोग होते हैं एजेंट्स वगैरह उनको मारा, मार के वो कचरा साफ कर रहे होते हैं। ये तो आपने वॉर में भी देखा था, मतलब ऐसा लगता तो है कि ग्रे शेड टाइप का कैरेक्टर था, तो ऐसा नहीं कि Hrithik will not play as a villain, he, he will be fine. हाँ, बट ये है कि स्क्रीन टाइम वाला एंगल, तो स्क्रीन टाइम अच्छा है मैंने सुना है विलन को भी, अगर विलन का रोल होता है तो। एनीवेज वो बाद में हमें कंफर्म पता चलेगा। AJAY DEVGN एंड ओम राउत की जो Film है वो भी कंफर्म है, ये दोनों एग्री है, ये भी कंफर्म है। ऋतिक का कंफर्मेशन की न्यूज़ मेरे पास अभी नहीं है, इसलिए मैं बाद में दूंगा। और मैं उसी टाइप का बंदा हूँ, जितनी न्यूज़ मेरे पास ऑफिशियल होती है वो मैं देता हूँ, मैं हवा में नहीं बोलता यार ये हो चुका है बस होना बाकी है टाइप का, जो सच है वो सच है। अब इससे क्या हुआ है देखो, इससे ये ऑफिशियल कंफर्मेशन आ चुका है कि bholaa2 पोस्टपोन हो चुकी है। bholaa2 आने वाली, अक्षय अजय वाला जो आपने देखा होगा वो मुलाकात, वहाँ पे भी शायद bholaa2 का जिक्र हुआ था और दो तीन जगह पे हुआ था। bholaa2 बन रही है बट नहीं बन रही है जल्दी, जो पहले चांस था जल्दी बनने वाली थी धमाल 4 के शूटिंग के बाद, बट अभी धमाल 4 के शूटिंग के बाद ये जो हिस्टोरिकल अनसंग वॉरियर Film है वहाँ पे ही इनका पूरा ध्यान होने वाला है। गोलमाल का एट प्रेजेंट आता पता नहीं है शूटिंग का, बट यहाँ पे दृश्यम 3 का भी नहीं है, यानी कि सन ऑफ सरदार दे दे प्यार दे का जो शूटिंग है जो थोड़ा बहुत बचा है, उसके बाद जो धमाल 4 आने वाली, उसके बाद अगर कोई Film का शूटिंग करने वाले AJAY DEVGN, तो वो पहले bholaa2 का करने वाले थे, अब bholaa2 का नहीं करने वाले, अब इस Film का अनसंग वॉरियर का करने वाले। तो यहाँ पे मैंने आपको पूरा क्लियर कर दिया, सिनारियो यही होगा। हाँ, इसमें अब आप ये पूछ सकते हो फिर आप मुझसे कि भाई what about the Golmaal and what about the Drishyam three जो मोस्ट अवेटेड सिक्वल है, और शैतान टू। मैं आपको एक बात बता देता हूँ, शैतान टू का जो एक अपडेट था वो तो ये पहले से ही था कि वो 2026 में उसका शूटिंग होने वाला है, इसलिए वो अगले साल का कोई सवाल ही नहीं है। अगले साल अनसंग वॉरियर की शूटिंग शुरू होने के फुल चांसेस है जून जुलाई में। अब वो सिनारियो क्लियर है। तो अब अगर आप शैतान टू का मत पूछो, मतलब शैतान टू अभी 26 में शूटिंग के चांस है, वो गई आगे। bholaa2 शायद ये जो अनसंग वॉरियर है उसके बाद ही उसका कुछ हमें अपडेट देखने को मिलेगा। दृश्यम थ्री तो बहुत लेट है, क्योंकि जब तक वो मोहनलाल जी की जो अपडेट होगी उनके Film की, तभी ये Film बंद, क्योंकि वो आपको पता है उनका एक डील है शायद कि एक दूसरे के साथ ही वो रिलीज़ करने वाले हैं Film, तो वो भी अभी क्लियर नहीं है। और गोलमाल भाई वो रोहित शेट्टी पे है, अब वो कितना सीरियस है, उसका क्या अपडेट है वो अभी तक तो कोई अपडेट आया नहीं बाद में। तो एट प्रेजेंट आप जो फिल्में कंफर्म है और जो Film का शूटिंग क्या है सिनारियो वो मैंने बता दिया। हाँ, अब यहाँ पे कंफ्यूज कुछ लोग होंगे तो मैं बता देता हूँ सिनारियो शूटिंग का कैसा है। अभी सन ऑफ सरदार टू की शूटिंग चल रही है, थोड़ी सी ही बाकी है। दे दे प्यार दे टू की शूटिंग तुरंत होने वाली है, भले ही रेड टू पोस्टपोन हुए लेकिन रेड टू का ऑलरेडी शूट हो चुका है। ओके, एक दो सॉन्ग्स होंगे तो वो बाद में हो जाएंगे। बट धमाल फोर के लिए उन, धमाल फोर है ना वो, या फाइव है, नहीं धमाल फोर मार्च मंथ में उनका शूटिंग कंफर्म है। ओके, और उसके बाद कंफर्म अनसंग वॉरियर की शूटिंग के लिए ये लगने वाले हैं। ओके, तो कंफ्यूज मत होना। और जो Film अभी भले ही तैयार है लेकिन वो रही बात, अब आप बोलोगे भाई फिर रेंजर का क्या, वो जो जगन शक्ति वाली Film ना, उसका, उसका कोई अपडेट नहीं है, मतलब उसकी शूटिंग का क्या अपडेट है वगैरह आए वैसा कोई अभी तक अपडेट नहीं है। जो अपडेट्स मेरे पास है वही बता रहा हूँ, उसका कोई अपडेट आएगा तो दे दूंगा। और अगर इस शेड्यूल में अभी जो कंफर्म वाला ये है अगर ये चेंज होता है तो भी दे दूंगा, लेकिन ये वीडियो को शेयर कर देना, ये न्यूज़ आपको कोई नहीं बताएगा और पक्का कुछ यूट्यूबर्स आप मेरी कॉपी कर लेंगे, बट इससे पहले जो सच होता है वो जो रियल होता है रियल होता है ना, तो शेयर कर दो। ये ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन है, अभी थोड़ी देर पहले अपडेट मिली है। जय हिंद and you know that my updates are accurate.